नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के Skill Test के बारे में। तो अगर आप भी ISRO, DRDO, BARC या फिर और किसी टेक्नीशियन एग्जाम के Skill Test की तैयारी कर रहे हैं और आप भी इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के स्टूडेंट हैं तो आगे इस वीडियो को देखते रहिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इसके पहले जो एग्ज़ाम हुए हैं ISRO, DRDO या फिर BARC के, तो उनकी Skill Test में क्या-क्या पूछा गया है अभी तक, तो वो भी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा और सारी चीज़ों को ध्यान से समझिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों, जो लोग BARC के Skill Test की तैयारी कर रहे हैं, रिसेंटली जैसा कि आप सभी के Skill Test की डेट आ गई है, तो उन सभी के लिए दोस्तों जैसा कि डेट आई है तो लगभग डेढ़ महीने के आसपास का समय आपको मिला है। डेढ़ महीने दोस्तों बहुत ज़्यादा होते हैं। बहुत ज़्यादा समय का मतलब है कि आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखने का टाइम है। तो आप कोशिश करें जितनी ज़्यादा चीज़ें की आप प्रैक्टिस कर सकें उनको आप सीखेगा। अब सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट है वो है कंपोनेंट आइडेंटिफिकेशन। अब देखिए, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट हैं तो आपको जितने भी हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स में कंपोनेंट हैं, चाहे वो एक्टिव कंपोनेंट हो या फिर पैसिव कंपोनेंट हो, तो उन सभी कंपोनेंट को आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। अब देखिए ऐसा क्यों, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, कभी-कभी जो एग्जामिनर होता है, जो साइंटिस्ट वगैरह होते हैं वहाँ पे Skill Test में, वो आप सभी के पास कोई सर्किट लेके आ जाते हैं और आपसे पूछते हैं कि बताओ कि ये कौन सा कंपोनेंट है। जैसा कि आप यहाँ पे एक सर्किट देख सकते हैं, मान लीजिए आपके जो साइंटिस्ट वगैरह जो मिले हैं आपके वहाँ पे, उन्होंने मान लीजिए इस तरीके से आपको कोई सर्किट दे दिया और आपसे पूछे कि बताओ ये कौन सा कंपोनेंट है, तो उस केस में आपको कंपोनेंट को आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। आपसे पूछा सकता है कि क्या है, आप कहें कि कैपेसिटर, तो आगे भी वो आपसे कुछ और चीज़ें पूछ सकते हैं कि कौन सा कैपेसिटर है, कैपेसिटर का क्या काम होता है। तो कंपोनेंट आइडेंटिफिकेशन दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है। आपसे किसी भी सर्किट की पूछी जा सकती है, कोई भी सर्किट वो आपको दे देंगे, तो आपको कंपोनेंट आइडेंटिफाई करना आना चाहिए और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब कंपोनेंट आइडेंटिफिकेशन में भी ये थ्रू होल कंपोनेंट है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसको हम दूसरी साइड से पीसीबी के सोल्डर करते हैं। इसी तरीके से आपको एसएमडी कंपोनेंट को भी आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये कैपेसिटर है, ये रजिस्टर लगा हुआ है, इसी तरह से इंडक्टर लगा हुआ है, ये भी इंडक्टर है, ये डायोड है। तो इस तरीके से दोस्तों आप सभी को एसएमडी कंपोनेंट को भी आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, क्योंकि ये ज़रूरी थोड़ी है कि वो आपको जो सर्किट बोर्ड पूछे आपसे उसमें एसएमडी कंपोनेंट ना हो, वो आपसे एसएमडी कंपोनेंट्स वाले पीसीबी सर्किट बोर्ड से भी आइडेंटिफाई करने को पूछ सकते हैं। तो आपको थ्रू होल कंपोनेंट और एसएमडी कंपोनेंट दोनों को ही, जितने भी कंपोनेंट्स हैं हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स, सभी को आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। दूसरी चीज़ कंपोनेंट की टेस्टिंग, वो भी डिजिटल मल्टीमीटर का यूज़ करके। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स में दोस्तों जितने भी कंपोनेंट हैं, चाहे वो ट्रांसफार्मर हो, कैपेसिटर हो, डायोड हो, एलईडी वगैरह हो, जितने भी एक्टिव एंड पैसिव कंपोनेंट्स हैं हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स में, उन सभी को आपको टेस्ट करना और चेक करना आना चाहिए कि वो फॉल्टी तो नहीं है, उन्हें कैसे हम चेक करते हैं मल्टीमीटर के द्वारा, ये आपको चेक करना आना चाहिए। अगर आप कंपोनेंट की टेस्टिंग अच्छे से जानते हैं, सभी कंपोनेंट आपको टेस्ट करना आता है। कुछ कंपोनेंट हैं जो केवल मल्टीमीटर से चेक नहीं किए जाते, उनके लिए हमें बैटरी और एलईडी वगैरह भी चाहिए होती है, जैसे एससीआर वगैरह हो गया हो, तो उनको भी आप चेक करना सीख लें कि कैसे उनको हम उनको टेस्ट करते हैं, कैसे उनको चेक किया जाता है। अगर आपको दोस्तों कंपोनेंट की टेस्टिंग करना आता है तो आप इजीली जो पीसीबी ट्रेसिंग होती है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों ऐप पीसीबी ट्रेसिंग और उसमें फॉल्टी कंपोनेंट को आइडेंटिफाई करना। अब देखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई एग्जाम में कई जगह पूछा गया है पीसीबी ट्रेसिंग के बारे में। रिसेंटली जो ISRO VSSC का एग्जाम हुआ था उसमें एक स्टूडेंट से दोस्तों पीसीबी ट्रेसिंग करवाई गई थी, और भी उसके पहले कुछ एग्जाम हो चुके हैं, इवन BARC के भी एग्जाम हो चुके हैं जिनमें कि पीसीबी ट्रेसिंग छात्रों से कई बार पूछी गई है। तो इस तरीके से मान लीजिए कोई भी वो आपको सर्किट बोर्ड दे सकते हैं। इसको जब आप दूसरी साइड से देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पीसीबी, ये दूसरी साइड यहाँ पे देख सकते हैं ट्रैक वगैरह दिए हुए हैं। तो इन्हीं में दोस्तों हमें मल्टीमीटर का यूज़ करके हमें कंटिन्यूटी मोड पे सेट करके हमें इसकी जो है टेस्टिंग करनी होती है, मतलब कि ट्रेसिंग करनी होती है। और मैंने आपको बताया था कि आपको कंपोनेंट आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। तो अगर आप दूसरी साइड से देखें तो यहाँ पे कंपोनेंट ही लगे हुए हैं। तो जैसे जैसे आप पीसीबी को ट्रेस करते जाएंगे तो जो भी फॉल्टी कंपोनेंट होगा वो आपको पता लग जाएगा। तो इस तरीके से पीसीबी ट्रेसिंग और पीसीबी में जो फॉल्टी कंपोनेंट है उनको आइडेंटिफाई करना भी आपको आना चाहिए। अगर दोस्तों आपको पीसीबी ट्रेसिंग की अच्छी प्रैक्टिस करनी है तो आपको कंपोनेंट को टेस्ट करना और उन्हें आइडेंटिफाई करना ज़रूर से आना चाहिए। इस पे दोस्तों एक डिटेल वीडियो मैं आगे बनाने वाला हूँ जल्द ही, जो कि आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तो आपको जो ब्रेडबोर्ड होता है उस पर सर्किट को असेंबल करना और उसको टेस्ट करना आना चाहिए। देखिए बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, आप में से सभी लोगों ने देखा होगा और आप में से कई लोग तो इस पर सर्किट बनाना जानते भी होंगे। तो इस तरीके से दोस्तों ये वाइट वाइट से ब्रेडबोर्ड होते हैं, इन पे आपको पता होना चाहिए कि कैसे सर्किट बनाते हैं, कैसे सर्किट को पावर वगैरह दी जाती है, कैसे हम टेस्ट करते हैं। तो ये सभी आपको आना चाहिए। रिसेंटली अभी एनआरएससी ISRO का एग्जाम हुआ था तो कुछ स्टूडेंट बता रहे थे वहाँ पर भी उन्हें इसी तरीके से ब्रेडबोर्ड पे सर्किट बनाने को दिया गया था। तो ये अगर आपको नहीं आता तो इसकी आप ज़रूर से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों जनरल पर्पस बोर्ड। अब देखिए जनरल पर्पस पीसीबी कुछ इस प्रकार से होते हैं, इनको आप में से कुछ लोग शायद से जीरो पीसीबी बोले। तो इन पीसीबी पर दोस्तों आपको सर्किट बनाना आना चाहिए और उसकी सोल्डरिंग करना आपको आनी चाहिए। थोड़ी सी डिफिकल्ट हो सकती है सोल्डरिंग करना इस पर आपको, लेकिन इस पर आपको सोल्डरिंग की अच्छी खासी प्रैक्टिस होनी चाहिए, क्योंकि कई जगह दोस्तों एक सर्किट दे दिया जाता है आपको। रिसेंटली जो SDSC ISRO का एग्जाम हुआ था उसमें दोस्तों जो Skill Test हुआ था इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड का, उसमें एक छात्र से पूछा गया था, उनको दिया गया था कि ऑपरेशनल एम्पलीफायर का सर्किट बनाओ, मतलब कि सर्किट आया था उन्हें, तो इसी प्रकार से जनरल पर्पस पीसीबी बोर्ड पर सर्किट कंस्ट्रक्ट करना था, उसको सोल्ड करना था और आउटपुट भी वहाँ पे उनको शो करना था। तो इस तरीके से दोस्तों जनरल पर्पस बोर्ड होते हैं, जनरल पर्पस पीसीबी, इन पे आप लोग सर्किट को सोल्ड करने की प्रैक्टिस अच्छे से कर लें। नेक्स्ट बात करें तो सिंगल लेयर और double layer पीसीबी की सोल्डरिंग। देखिए दोस्तों ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से single layer PCB बोर्ड आपको दिया जा सकता है आपके एग्जाम में और आपको सोल्डरिंग करने को बोला जा सकता है। तो जब कभी भी आपको एग्जाम में सिंगल लेयर या double layer PCB soldering के लिए आए तो उस टाइम दोस्तों आपकी सोल्डरिंग क्वालिटी टॉप नॉच होनी चाहिए। रिसेंटली अभी हमने जनरल पर्पस पीसीबी देखा तो उसमें सोल्डरिंग क्वालिटी थोड़ी साफ़ सुथरी हो, लेकिन उसमें सर्किट आपका आउटपुट देना चाहिए, सर्किट का आउटपुट आना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट करता है। लेकिन जो सिंगल लेयर और double layer पीसीबी होती है इसमें आपकी सोल्डरिंग क्वालिटी भी इम्पोर्टेंट हो, होती है, इसमें आपकी सोल्डरिंग क्वालिटी भी टॉप नोच होनी चाहिए। तो इस तरीके से देख सकते हैं सिंगल लेयर पीसीबी है, इसमें एक ही साइड से कंपोनेंट को सोल्ड करना पड़ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ एसएमडी कंपोनेंट भी दिए गए हैं यहाँ पे। नेक्स्ट दोस्तों डबल लेयर पीसीबी है, तो डबल लेयर पीसीबी में दोनों साइड से कंपोनेंट को सोल्ड करना होता है। और रिसेंटली अभी ISRO एनआरएससी का एग्जाम हुआ था, तो कुछ छात्र वहाँ पे बता रहे थे कि इसी प्रकार से एक डबल लेयर पीसीबी बोर्ड उन्हें दिया गया था, जिसमें कि दोनों ही साइड उन्हें कंपोनेंट को सोल्ड करना था। और दूसरी साइड से दोस्तों अगर डबल लेयर पीसीबी आपको मिलता है तो लगभग पूरे चांस है कि दूसरी साइड जो कंपोनेंट आप सोल्ड करेंगे वो आपको एसएमडी कंपोनेंट ही दिए जाएंगे। तो इस तरीके से आपको एग्जाम में बोर्ड दे दिया जाएगा और आपको कंपोनेंट्स वगैरह दे दिए जाएंगे एक पाउच में। तो वो आपको बोर्ड पे जो है सिंबल वगैरह बने हुए हैं इनको देख के आपको उन कंपोनेंट को अच्छे से सोल्ड करना है। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से आपको बोर्ड पे जो सिंबल वगैरह है, डायग्राम वगैरह है, मतलब कि कंपोनेंट, इसको बोलते हैं हम कंपोनेंट प्लेसमेंट डायग्राम। तो इस तरीके से कंपोनेंट प्लेसमेंट डायग्राम वो आपको पीसीबी पर ही देखने को मिल जाएगा। तो इनको देख के आपको कंपोनेंट को सोल्ड करना है। अब देखिए सिंगल लेयर और डबल लेयर पीसीबी में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एसएमडी कंपोनेंट की सोल्डरिंग। और एसएमडी कंपोनेंट की सोल्डरिंग हॉट एयर मशीन से भी और नॉर्मल सोल्डरिंग आयरन से भी। तो आपको इस तरीके से दोस्तों इस एसएमडी कंपोनेंट है इनकी सोल्डरिंग करना आपको आना चाहिए। ये थोड़ी डिफ़िकल्ट होती है, इसके लिए थोड़ा एक्सपीरियंस चाहिए होता है। तो अगर आपने नहीं करी है, आपको बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं है, तो कुछ ऑनलाइन बोर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे, किसी भी सर्किट के आप मंगा लीजिएगा, कंपोनेंट वगैरह भी मंगा लीजिएगा, उन पर आप प्रैक्टिस करना चालू कर दीजिए। इस तरीके से दोस्तों जो एसएमडी वर्क स्टेशन होते हैं, सोल्डरिंग स्टेशन होती है, इसमें जिसमें कि हॉट एयर मशीन होती है, तो आपको एस एम डी कंपोनेंट जो होते हैं यहाँ पे देख सकते हैं, ये एस एम डी रजिस्टर है, कितने छोटे हैं, तो इनको आपको इस हॉट एयर मशीन से भी सोल्ड करना आना चाहिए। साथ ही साथ आपको जो सोल्डरिंग आयरन होती है उससे भी सोल्ड करना इनको आना चाहिए। अब देखिए इसमें एक और चीज़ आपको सीखना है। देखिए यहाँ पे जो सोल्डरिंग आयरन है उसकी जो टिप है वो कॉनिकल शेप में है, लेकिन आपको करना क्या है, जो एस एम डी कंपोनेंट की आप सोल्डरिंग सीखेंगे तो वो आपको जो नॉर्मल हम करते हैं बेवल टाइप टिप से, उससे भी करना आपको सीखना पड़ेगा, उससे भी करना आपको आना चाहिए। क्योंकि अभी रिसेंटली ISRO एनआरएससी का एग्ज़ाम हुआ था तो कुछ स्टूडेंट ने वहाँ पे बताया था कि जो एसएमडी कंपोनेंट थे उन्हें नॉर्मल सोल्डरिंग आयरन से जो बेवल टाइप टिप होती है उससे सोल्ड करने को बोला गया था। इसके लिए थोड़ा एक्सपीरियंस आपको चाहिए पड़ेगा, तो अभी टाइम बहुत है, अगर आपको इसमें प्रॉब्लम होती है तो आप अभी से प्रैक्टिस करना चालू कर दो। एसएमडी कंपोनेंट को नॉर्मल सोल्डरिंग आयरन से सोल्ड करना सीख लो, कॉनिकल टिप वाली से भी, बेवल से भी, हॉट एयर मशीन से भी, और double layer PCB, single layer PCB की सोल्डरिंग अच्छे से आप करके जाएं। नेक्स्ट दोस्तों है कि आपको जितने भी सर्किट हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में जो इंपॉर्टेंट हैं, चाहे वो एनालॉग के हों या डिजिटल के हो, उन सभी का आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट पढ़ के जाना है, याद करके जाना है, थ्योरी उनकी पढ़ के जाना है, क्योंकि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, किसी भी सर्किट के बारे में लिखने को दिया जा सकता है। रिसेंटली एनआरएससी के छात्रों ने बताया था कि उनसे भी अलग अलग क्वेश्चन दिए गए थे अलग अलग छात्रों को। किसी को डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में लॉजिक गेट्स आईसी के बारे में लिखना था, तो किसी को ट्रांजिस्टर के बारे में लिखना था, किसी को टाइमर आईसी के बारे में लिखना था, तो किसी को ओपैम्प आईसी के बारे में लिखना था। तो इस तरीके से जितने भी इंपॉर्टेंट आईसीज हैं, सर्किट्स हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के, एनालॉग के, उन सभी की थ्योरी और आप उनका कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से समझ के जाएं। हो सकता हो आपसे एग्जाम में लिखने को वहाँ पे बोला जाए तो आपको उस टाइम पता होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों कुछ इक्विपमेंट की बात करते हैं, तो कुछ इक्विपमेंट भी आपको ज़रूर से ऑपरेट करना आना चाहिए। उन्हें कैसे यूज़ करते हैं और उनका यूज़ करके हम मेजरमेंट कैसे करते हैं, तो वो सभी को आना चाहिए। जैसे कि सीआरओ है, डीएसओ है, या फिर हमारा मल्टीमीटर है, डिजिटल मल्टीमीटर, अमीटर है, वोल्ट मीटर है, एनर्जी मीटर है, या फिर ओम मीटर है। तो ये सभी आपको जो है ऑपरेट करना आना चाहिए, पता होना चाहिए कि इनको कैसे ऑपरेट करते हैं। और डीएसओ में दोस्तों जो बेसिक कंपोनेंट होते हैं, जैसे एक्वार डिस्प्ले या फिर जो वहाँ पे कंट्रोल दिए होते हैं या फंक्शन कीज होती हैं, तो उनका भी आपको पता होना चाहिए कि उनका क्या यूज़ होता है। और जो ये मीटर्स आप देख रहे हैं, अमीटर है, वोल्ट मीटर है, तो इनको भी आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। इनमें डिफरेंट डिफरेंट जो है चिन्ह दिए होते हैं, तो उनका क्या मतलब होता है वो भी आपको पता होना चाहिए। हालांकि इन पे मैं आपको कुछ टॉपिक्स में आपको डेडिकेटेड वीडियो बना के दूंगा, जिनसे कि आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगर आपकी डिमांड रहती है तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इंपॉर्टेंट सर्किट्स के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सर्किट हैं जिनके कि आपको प्रैक्टिस ज़रूर से करनी चाहिए अपने Skill Test के लिए।
फिलहाल दोस्तों यही सारी चीज़ें हैं। तो शुरुआत से लेकर पूरी वीडियो को आपने अच्छे से समझा। अगर आपको कहीं कन्फ्यूज़न हो या कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से पूछेगा। और इन सभी की दोस्तों आपको प्रैक्टिस अच्छे से करनी है। मानता हूँ कि कुछ चीज़ें हो सकता हो आप में से कुछ लोगों के लिए थोड़ी बहुत हार्ड हो जाए, लेकिन दोस्तों कंपटीशन आज के टाइम का बहुत ज़्यादा है। अगर आपकी तैयारी एकदम बेहतरीन होती है तो आपके लिए अगर कुछ भी आया तो वो आप अच्छे से अटैम्प्ट उसको कर पाएंगे। तो अपने आप को जितना बेहतर हो सके उतना बेहतर बनाओ और इन सभी चीज़ों की प्रैक्टिस आप ज़रूर से करना ना भूलें। तो बस दोस्त यही कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनको कि आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है। अगर आपको कहीं कोई कन्फ्यूज़न रही हो या फिर कोई डाउट रहे हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। और अगर दोस्तों आप कुछ और मुझसे डायरेक्टली पूछना चाहें तो आप नीचे सोशल मीडिया अकाउंट पे ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। इंस्टाग्राम पे आप ज़रूर से डीएम करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको आप लाइक ज़रूर से करिएगा अगर अभी तक नहीं किया है तो, और शेयर भी जल्दी से जल्दी इस वीडियो कर दो ताकि और लोग भी इसको देख सकें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।